हेलो दोस्तों, welcome to my new blog. दोस्तों जो कि ये व्लॉग होने वाला है, ये व्लॉग होने वाला है hero xpulse बाइक का, जो कि रिव्यू है, रिव्यू है ये ownership review. दोस्तों जो कि ये बाइक है, ये बाइक है मेरी, तो मैं आज बताऊंगा इसका bad review, यानी कि इसके पॉइंट क्या क्या है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार है। दोस्तों मैं कंपनी को गलत नहीं बता रहा हूँ, लेकिन इसके काफ़ी ज़्यादा ऐसे पॉइंट है जो कि यार काफ़ी ज़्यादा बेकार है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं बताता हूँ इसके मेन पॉइंट क्या क्या है। दोस्तों ये रही हमारी hero xpulse बाइक। तो भाई मेरा कंपनी से कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि हीरो कंपनी की मेरे पास काफ़ी बाइक थी। इससे पहले मेरे पास थी दो स्प्लेंडर, उनकी क्वालिटी भी अच्छी थी और इंजन में भी कोई दिक्कत वगैरह नहीं थी, तो इसलिए मैं कंपनी को बुरा नहीं कहूँगा। लेकिन जो ये कंपनी की बाइक है ये वाली hero xpulse, इसमें रखी है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम। ठीक है दोस्तों, तो मैं बताऊँगा इसकी मेन प्रॉब्लम क्या क्या है, और जो कि ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम उन पे भी ठीक नहीं हो रही है, यानी कि जो कि शोरूम वाले हैं। तो इसकी सबसे बड़ी मेन प्रॉब्लम है इसकी इंजन की, यानी कि ये आठ से नौ किलोमीटर के बाद हो जाती है काफ़ी ज़्यादा हीट। दोस्तों मैं सभी बाइक के बारे में नहीं कह सकता, यानी कि जो भी xpulse बाइक है, लेकिन जो मेरे पास ये बाइक है, ये बाइक हो जाती है काफ़ी ज़्यादा हीट, जो कि काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। दोस्तों जो भी आदमी पैसे लगाता है वो पैसे लगाता है यानी कि अपने शौक़ के लिए। आदमी लगाता है डेढ़ से दो लाख रुपए, लेकिन फिर भी उसमें दिक्कत होती है उनके व्हीकल में, तो फिर हो जाता है दिमाग ख़राब। तो जो कि ये बाइक है, ये बाइक है वही करीब एक लाख चौंसठ हज़ार रुपये की, यानी कि जब मैंने ली थी इसको गए करीब पाँच महीने, लेकिन जो कि अब इसकी वैल्यू है, वह वैल्यू है इसकी करीब एक लाख अड़सठ हज़ार के आसपास। तो दोस्तों जो कि ये बाइक ली थी, ये बाइक ली थी मैंने राइडिंग के लिए, यानी कि लॉन्ग टूर के लिए, मनाली या फिर कोई भी लद्दाख लद्दाख के लिए। लेकिन इस बाइक में आ गई काफ़ी ज़्यादा दिक्कत, और वह दिक्कत है स्पेशल इंजन की, यानी कि इसका इंजन हो जाता है काफ़ी ज़्यादा हीट, जो कि काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। दोस्तों हीट की भी देखे जाए, जो कि इसकी हीट प्रॉब्लम है वो हो जाती है इस पर करीब आठ से नौ किलोमीटर के अंदर अंदर, यानी कि पैर बिल्कुल जलने को हो जाता है। तो दोस्तों मैं दोबारा बोल रहा हूँ, मेरा कंपनी से कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि मेरे पास पहले भी दो बाइक थी हीरो की, उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी और इनमें कोई भी दिक्कत नहीं आई। लेकिन जो ये हीरो की कंपनी है xpulse, इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रखी है इंजन की। और दोस्तों जो कि इसकी आवाज़ है, इसकी आवाज़ में भी काफ़ी ज़्यादा चेंज आ गया है, यानी कि इसमें आवाज़ आती है छण छण की, यानी कि जैसे कि इंजन खुल जाता है या फिर उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है इंजन में, तब दिक्कत आती है छण छण की। लेकिन इसका इंजन अभी तक खुला भी नहीं है, ओनली इसको है कुल पाँच महीने, और इसकी आवाज़ भी काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुकी है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको सुना देता हूँ इसकी आवाज़ को। स्टार्ट करने के बाद ऑन कर चाबी, स्टार्ट कर।
बस कर, रेस दे रेस, इसना छोड़ दे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी साउंड, रेस दे थोड़ी, बस छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे रेस। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका साउंड, यानी कि इसके साउंड में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रखी है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका साउंड। कर दे चाबी बंद। और दोस्तों अब बता देता हूँ मैं इसकी दूसरी प्रॉब्लम, जो कि इसके डिस्क पैड है, इसके डिस्क पैड हो गई है बिल्कुल ख़त्म, वो भी पाँच महीने के अंदर अंदर। दोस्तों मैं मान सकता हूँ कि पाँच महीने के अंदर ख़त्म भी हो सकते हैं, यानी कि काफ़ी सारे ऐसे भी बंदे हैं जो कि मुझे बोलेंगे कि मुझे दो महीने हो गए, मेरे दो महीने के अंदर ही ख़त्म हो गए। लेकिन जो किसके डिस्क पैड है वो हो गए हमारे ओनली पाँच महीने के अंदर अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके डिस्क पैड। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके डिस्क पैड, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इसकी लाइनिंग, यहाँ पे कितनी ज़्यादा इसमें लाइनिंग आ, आ चुकी है। और दोस्तों जो कि ये बाइक है, ये बाइक चलती है ओनली लोकल में, ये बाइक अभी बाहर नहीं चलती क्योंकि इसमें इंजन की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। और ये प्रॉब्लम मैंने काफ़ी बार शोरूम में भी बताई है और ये उन पर ठीक नहीं हुई है, यानी कि थोड़ी बहुत प्रॉब्लम ठीक हो जाती है, उसके बाद फिर दोबारा से हीट हो जाती है। और दोस्तों जैसे कि हम इसको खाली चलाएंगे तो ये खाली बिल्कुल नहीं चलेगी, यानी कि डिस्क पैड की वजह से। चला के दिखाइएगा खाली, तो यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको खाली खाली। तो दोस्तों देख सकते हैं कितना इस पे लोड पड़ रहा है, कितनी ये टाइट चल रही है। देखो मुझे कंपनी से बिल्कुल भी नफरत नहीं है, क्योंकि मेरे पास थी दो बाइक स्प्लेंडर, वो एक नंबर की बाइक चली और माइलेज वगैरह सब कुछ एक नंबर थी। तो दोस्तों ये माइलेज तो बिल्कुल भी नहीं देगी क्योंकि बड़ी बाइक है, लेकिन जो इंजन की प्रॉब्लम है ना, ये प्रॉब्लम उन पर ठीक होनी चाहिए। और ये प्रॉब्लम भाई बिल्कुल भी ठीक नहीं हुई, यानी कि एक दो बार ठीक हुई और उसके बाद दोबारा से इंजन हो जाता है हीट। तो भाई इतने पैसे लगाता आदमी डेढ़ दो लाख रुपए, और उसके बाद भी अगर चीज़ ठीक नहीं होती है तो उसका दर्द उसी को पता चलता है, यानी कि जो बंदा लेता है। तो दोस्तों ये था इसका bad review, यानी कि जो कि मेरे साथ प्रॉब्लम आ रखी है। अब मैं ये नहीं बोल सकता कि हर hero xpulse ख़राब हो सकती है, लेकिन जो मेरे पास बाइक है उसमें ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत है, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रखी है। तो दोस्तों इस व्लॉग को करते हैं पे एंड। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।